अस्सलाम वालेकुम, welcome to shinaya news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। यूके की अहम तरीन अपडेट लेके आप लोगों के लिए हाजिर हुए हैं, तो इसलिए यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को मुकम्मल आखिर तक देखिएगा और वीडियो को आगे भी शेयर कीजिए और वीडियो पसंद आती है तो लाइक लाजमी कीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं आज की अहम तरीन अपडेट की जानिब। यूके के वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने एक बयान दिया है। उन्होंने हाउस ऑफ लॉर्ड में ये बयान जारी किया है जिसमें उन्होंने अपनी स्पीच के दौरान कहा है कि यूके में मौजूद इलीगल इमिग्रेंट के हवाले से उन्होंने बात की है कि यूरोपीय यूनियन से अलहदा होने के बाद इमिग्रेंट के हवाले से क्या किया जा रहा है। तो वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने ये वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि वो फ्रांस के रास्ते से जो इलीगल इमिग्रेंट्स आते हैं यूके में असाइलम लेने, उनको रोकना हमारे लिए लाज़मी है। उन्होंने अपने बयान में कहीं भी ये नहीं कहा कि वो यूके में मौजूद जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं उनको डिपोर्ट करेंगे। तो इसलिए वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन का यही कहना था कि इंग्लिश चैनल से अबूर करने वालों के लिए सख्त कवानीन लेकर आ रहे हैं। उनकी तरफ से कहना था कि वो जिस रास्ते से आते हैं वो सेफ़ ममालिक है, वो लोग वहाँ पर भी असाइलम अप्लाई कर सकते हैं। और दूसरी जानिब उन्होंने क्रिमिनल्स जो इमिग्रेंट है उनकी तरफ इशारा किया है कि वो जो किसी न किसी जुराइम में मुलव्वस हैं उनको डिपोर्ट करने के हवाले से उन्होंने हाउस ऑफ लॉर्ड में बात की है। तो वाज़ेह रहे कि यूके वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन का अपनी हुकूमत के दौरान यही मकसद है कि एक तो जो लोग सेफ़ ममालिक से आ रहे हैं उनको रोकना, उनके लिए पॉलिसियाँ सख्त करना और दूसरी जानिब ऐसे इमिग्रेंट्स का ख़ात्मा करना जो क्रिमिनल हैं उनको अपने मुल्क से डिपोर्ट करना शामिल है। और इस हवाले से वो कानून साजी कर रहे हैं जिसमें सख्त इकदामात और सख्त इमिग्रेशन बिल शामिल है, जो लोगों को बरतानिया में क़याम पज़ीर होने और गैर कानूनी तौर पर मुल्क में दाखिल होने वालों को सियासी पनाह लेने से इनकार कर सकता है। मज़ीद कहा कि हम अपनी सरहदों को मुस्तहकम करने और इन मुजरिम गिरोहों को रोकने के लिए सियासी पनाह के निज़ाम में इस्लाहात पैदा करना चाहते हैं। वाज़ेह रहे कि इस बयान से यही पता चलता है कि जब यूके हुकूमत इन तमाम लोगों को रोकने में कामयाब हो जाएगी तो लाज़मी तौर पर अपनी इमिग्रेशन ऐसे तमाम इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए खोलेगी जो काफ़ी अरसे से यूके में मौजूद हैं। तो इसमें उन्होंने कामयाब हो जाना है और इन लोगों को रोकने में, और फिर आने वाले वक्त में इंशाअल्लाह पूरी उम्मीद यही है कि यूके बोरिस जॉनसन की हुकूमत में लाज़मी तौर पर इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए कोई ना कोई अच्छा फ़ैसला आएगा। तो ये थी आज की अहम अपडेट जो आपके साथ शेयर की गई है। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी। फिर मिलती हूँ आप सबसे लेटेस्ट अपडेट में। तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you.